जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में क्या कहा गया, in a certain year as sum of money, sum of money is double itself at six one by four percent, यानी कि ट्वेंटी फाइव बाय में फोर परसेंट इसकी रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखी है, interest per annum, then the required time will be. तो उसमें पूछा कि वो कितना टाइम पीरियड होगा कि जिसमें ये अमाउंट अपने का डबल हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, मैंने माना कि मेरे पास जो प्रिंसिपल है वो सौ रुपये है, तो मेरे पास जो टोटल अमाउंट है वो कितना हो जाएगा आपका टू हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा। किस परसेंट पे हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव बाय फोर परसेंट पे हो जाएगा। तो इसका मतलब इसका जब मैं डिफरेंस निकालूंगा तो मेरे पास डिफरेंस क्या होगा, वो मेरे पास इंटरेस्ट होगा। कितना, हंड्रेड रुपीज़ मेरा इंटरेस्ट आएगा। किस इंटरेस्ट पे आया, ट्वेंटी फाइव बाय फोर परसेंट पे आया। तो इसका मतलब मुझे टाइम पीरियड निकालना है। तो मुझे पता है कि भाई मेरे पास इंटरेस्ट कितना है, हंड्रेड रुपीज़ मेरे पास इंटरेस्ट आया। प्रिंसिपल अमाउंट कितना है मेरे पास में, हंड्रेड है। मेरे पास जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो कितना है, ट्वेंटी फाइव बाय में फोर, यानी कि मैं इसको लिख सकता हूँ ट्वेंटी फाइव बाय में फोर, यानी कि इसे ट्वेंटी फाइव इंटू में फोर हंड्रेड में से लिख सकता हूँ। बराबर में क्या हो जाएगा मेरे पास में, ये टी टाइम हो जाएगा। इस हंड्रेड से ये हंड्रेड गया, पच्चीस और चौके सौ होगा, तो यानी कि चार चौक सोलह, यानी कि सिक्सटीन ईयर में वो जो अमाउंट है अपने का डबल हो जाएगा। यानी कि एक बार और देखते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए ये मुझे पता है ये प्रिंसिपल है, ये आर बाय में हंड्रेड हो गया, ये मेरे पास टाइम पीरियड हो गया, इजकल टू ये मेरे पास में एस आई हो गया। जो प्रिंसिपल होता है उसमें अगर मैं एस आई ऐड करूँगा तो मेरे पास जो बनेगा वो मेरे पास अमाउंट आएगा, अमाउंट आएगा टोटल अमाउंट, यानी कि मिश्र धन जिसे हम हिंदी में कहते हैं, मूलधन, साधारण ब्याज और मिश्र धन मेरे पास में ये आएगा। तो सिंपल सी बात है, उसने कहा डबल हो गया, तो यानी कि मेरा जो प्रिंसिपल है पी इंटू में आर बाय में हंड्रेड इंटू में टाइम पीरियड प्लस का प्रिंसिपल मैं ऐड करूंगा तो ये बराबर में क्या होगा, डबल पी के बराबर हो जाएगा टोटल अमाउंट। ये यहाँ से मैंने पी अगर मैंने बाहर निकाल दिया तो पी मेरे पास ये बाहर निकल गया, आर की वैल्यू कितनी है मेरे पास में आपकी छः चौक चौबीस और एक पच्चीस, पच्चीस बटे में कितना, पच्चीस बटे में चार, तो यानी कि ट्वेंटी फाइव बाय में फोर हंड्रेड इंटू में टी प्लस का वन इजकल टू में टू पी। ये पी से ये पी कॉमन कट जाएगा, इसको मैं देखूंगा, अब इसको देखेंगे तो ये मेरे पास ट्वेंटी फाइव बाय में four hundred T is equal to में ये इधर जाएगा तो ये हो जाएगा वन, तो ये टी इजकल टू कितना आ जाएगा मेरे पास में फोर हंड्रेड बाय में ट्वेंटी फाइव, तो पच्चीस चौके सौ, तो टाइम पीरियड कितना होगा आपका सिक्सटीन ईयर।
16 year. इस क्वेश्चन का ये करेक्ट आंसर होगा। अगर इसे आप और ओरली करना चाहते हैं और छोटा करना चाहते हैं, आप नहीं याद रख पाएंगे, तो सिंपल सा एक लॉजिक याद रखिए कि ये मेरे पास आर इंटू टी है, ये इस फॉर्मूले को याद रखना। इसका मतलब क्या है कि जितना टाइम वो प्रिंसिपल को गुना करने के लिए बोले उतना गुना कर दीजिए। मान, और आपको मानना है कि हंड्रेड रुपीज़ मेरे प्रिंसिपल है, जो अभी हमने किया ये वही है सेम। हंड्रेड को डबल करने के लिए क्या है, तो ये क्या हो गया आपका, हंड्रेड को डबल करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका टू हंड्रेड। ये क्या हो जाएगा अमाउंट, और अमाउंट में से मुझे इंटरेस्ट निकालना है तो प्रिंसिपल माइनस करना पड़ेगा, यानी कि जितना बोले तीन टाइम बोले, चार टाइम बोले, पांच टाइम बोले, उतना मल्टीप्लाई करो और हर बार उसमें से हंड्रेड माइनस कर दो। तो यहाँ जैसे ही हंड्रेड माइनस करोगे तो आपको इंटरेस्ट आ जाएगा। तो इंटरेस्ट कितना आएगा मेरे पास में, हंड्रेड रुपीज़। और जो आपको टाइम पीरियड दे रखा है या रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है, उन दोनों में से किसी एक को रिप्लेस कर दो। तो यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रखा है तो मैं लिख सकता हूँ ट्वेंटी फाइव बाय में फोर हंड्रेड इंटू में टी बराबर में हंड्रेड हो जाएगा। तो टाइम पीरियड कितना हो जाएगा मेरे पास में, हंड्रेड इंटू में फोर हंड्रेड बाय में ट्वेंटी फाइव। तो ये कितना हो जाएगा, टी इजकल टू कितना आ जाएगा, सिक्सटीन ईयर आ जाएगा आपका। यानी कि ऑप्शन सी जो होगा वो आपके लिए करेक्ट आंसर होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।